स्री मद भागवत महापुराण दुती असकंध अध्याय दस अथ दस्मों अध्याय भागवत के दसलच्छन स्री सुकु आज अत्र सर्गो विसर्गस्च अस्थानम ओशन मूत यह मन्वंत रेसानु कथा निरूधो मुक्ति राश्रय ह। स्री सुकु देव जी कहते हैं परिचित इस भागवत पुराण में सर्ग, विसर्ग, अस्थान, पोशन, ऊति, मन्वंतर, इसानु कथा, निरूध, मुक्ति और आश्रय इन दस विस्यों का वर्डन है। दसमस्य विसुध्यर्थम नवानामी रच्छडम वर्लयंते महात्मानह सुरुते नार्थेन चान जसा। इन में जो दसमा आश्रय तत्व है उसी का ठीक ठीक निश्चे करने के लिए कहीं सुरुत से, कहीं तातपर से और कहीं दोनों के अनकूल अनुभो से महात्माओं ने अन्य नव विस्यों का बड़ी सुगम रीति से वर्डन किया है। भूत मात्रे इंद्री इंद्री धियाम जन्म सर्ग उदाहिरत ब्रम्हालो गुल वैश्म्याद विसर्ग पौरूस है इस्मृत है। इस्वर की प्रेर्डा से गुडों में छोब होकर रूपांतर होने से जो आकास आदि पंजभूत सब्द आदितन मात्राएं इंद्रियां अहंकार और महत्तत्व की उत्पत्य होती हैं। उसको सर्ग कहते हैं। उस बिराट पुरुस्य उत्पन ब्रम्हाजी के द्वारा जो विभिन चराचर स्रिष्टियों का निर्माड होता है। उसका नाम है विसर्ग। इस्थितिर वैकुंठ विजयह ओशडम तदनुग्रह मनवंतराडी सद्धर्म उत्यह कर्म वासनाह। प्रतिपद नास की ओर वढ़ने वाली स्रिष्टि को एक मर्यादा में स्थिर रखने से भगवान विश्रुकी जो स्रिष्टा सिद्ध होती है। उसका नाम अस्थान है अपनी द्वारा सुरच्चित स्रिष्ट में भगतों के ऊपर उनकी जो कृपा होती है उसका नाम है पोसन्ड। मनवंतरों के अधिपति जो भगवद भक्ति और प्रजा पालन रूप सुद्ध धर्म का अनुष्ठान करते हैं उसे मनवंतर कहते हैं। जीवों की विवासनाएं जो कर्म के द्वारा उन्हें बंधन में डाल देती हैं उति नाम से कही जाती हैं। अवतारानुचरितम हरेश चास्यानु वर्तिनाम सतामीस कथाह प्रोक्ता नानाख्यानूप ब्रिंहिताह। भगवान के विविन आवतारों के और उनके प्रेमी भक्तों की विविद आख्यानूँ से युक्त गाथाएं इस कथाहें। निरोधो अस्यानू सयन मात मनह सह सक्ति भी ही। जब भगवान योग नित्रा स्वीकार करके सयन करते हैं। तब इस जीव का अपनी उपाधियों के साथ उनमें लीन हो जाना निरोध है। अज्यान कल्पित, करत्रित्व, भोगत्रित्व, आदि अनात्म भाव का परित्याक करके अपनी वास्त्विक स्वरूप परमात्मा में श्तित होना ही मुक्ति है। आभासस्च, निरोधस्च, यदस्चाध्य वसीयते, साश्रेह परम्रम्ह, परमात्मेती सब्दते। परिच्छित इस प्रकार, परिच्छित इस चराचर जगत की उत्पत्य और प्रलय जिस तत्तु से प्रकासित होते हैं, वह परम्रम्ही आश्रेह सास्त्रों में उसी को परमात्मा कहा गया है। यो अध्यात्मिको अयम पुरूसह, सो असा वेवाधी दैवी कह, यस्तत्त्रों भय बिच्चेद पुरूसों यदिभावती कह, जो नेत्र आदि इंद्रियों का अभिमानी द्रस्टा जीव है, वही इंद्रियों के अधिस्ठात्री देवता सूर्य आदि के रूप में भी है, और जो नेत्र गोलक आदि से युक्त द्रिस्दे है, वही उन दोनों को अलग अलग करता है। एक मेकत राभावे यदा नोपल भामहे तृतयम तत्र योवेद सात्मा स्वास्रयास्रह। इन तीनों में यदि एक का भी अभाव हो जाए, तो दूसरे दो की उपलद भी नहीं हो सकती। अतह जो इन तीनों को जानता है, वह परमात्मा ही सबका अधिस्ठान आस्रे तत्व है, उसका आस्रे वह स्वयम ही है, दूसरा कोई नहीं। पुर्षोंडम, पुर्षोंडम, बिनिर भिद्य, यदासोस, बिनिर गतह, आत्मनों, अयन, अयनम, अन्विच्चन, वह अस्त्राची, चुच्छी ही सुची है। जब पुर्वोक्त बिराट पुरुस ब्रमान्ड को फोल करनी किला, तब वह अपने रहनी का स्थान ढोडने लगा, और अस्थान की इच्छा से, उस सुद्ध संकल्प पुरुस ने अत्यंद पवित्र जल की, स्रिष्ट की। तास्व वात्सीत, स्वस्रिष्टास, सहस्त्र परिवत्सरान, तेन नारायडो नाम, यदापह पुरुसो द्भवा। बिराट पुरुस रूप नर से उत्पन होने की कारण ही, उसका कारण ही, जल का नाम नार पड़ा, और उस अपने उत्पन की हुई नार में, वह पुरुस एक हजार वर्सनों तक रहा, इसी से उसका नाम नारायड हुआ। द्रभ्यम कर्म चा कालस चा सोभावो जीव एव चा यदन उग्रहत हा, संतिन संति यद उपेच्छया। उन नारायड भगवान की कृपा से ही द्रभ्य, कर्म, काल, सोभाव और जीव आद की सकता है, उनकी उपेच्छा कर देने पर और किसी का आस्तित्व नहीं रहता। एको नानात्म, एको नानात्वम, अन्विच्छन, योगतलपात, समुत्तित, बेरियम, हिरन्मयम, देवो माया, ब्यस्रिजत्त्रिधा। उन अध्युती भगवान नारायन ने योग निद्रा से जग कर अनेक होने की इच्छा की, तब अपनी माया से उन्होने अखिल ब्रह्मान्द के बीज स्वरूब, अपने स्वर्ण में बीरि को तीन भागों में विभक्त कर दिया। अधिदैव, अध्यात्म और अधिभूत परिच्छित बिराट पुरूश का एक ही बीरि तीन भागों में कैसे विभक्त हुआ, सो सुनो। अधिदैव, मथाध्यात्म, अधिभूत्यमिति प्रभुह। यथैकं परूशं बेरियं तृधाविधत तच्छुडू। अंतह सरीर आकासात, पुरूशस्य, विजेश्टतह, ओजह सहो बलंचग्य, तदह प्राणो महानु, महान सुहू। बिराट पुरुशके हिलने डोलने पर उनके सरीर में रहने वाले आकास से इंद्री बल, मनो बल और सरीर बल की उत्पत्य हुई, उनसे इस सब का राजा प्राण उत्पन हुगा। अनुप्राणंती यम्प्राणाह, प्राणंतम सर्वजन्तुसू, अपानंतम पानंती नरदेव मिवानुगुडाह। जैसे सेवक अपने स्वामी राजा के पीछे पीछे चलते हैं, वैसे ही सब के सरीरों में प्राण के प्रबल रहने पर ही सारी इंद्रियां प्रबल रहती हैं, और जब वह सुस्त पढ़ जाता है, तब सारी इंद्रियां भी सुस्त हो जाती हैं। प्राणे निछिपता छुत तुड़ंतरा जायते प्रभोह पिपासतो जचत अस्ज प्रांग मुखम निर्भिद्धत जब प्राण जोर से आने जाने लगा तब विराट पुरुस को भूंख प्यासकान हो हुआ खाने पीने कीच्छा करते ही सबसे पहले उनके सरीर में मुख प्रकट हुआ मुखतस तालू निर्भिन्नम जेवा तत्रो पजायते ततो नाना रसो जग्य जेवया योग अधिगम्यते मुख से तालू और तालू से रसनेंद्री प्रकट हुई इसके बाद अनेको प्रकार के रस उत्पन हुई जिन्हे रसना ग्रहन करती है विवच्छोर मुखतो भूम्नो वन्हिर वाग्य व्याहितम तत्तयोह जलेवय तस्य सुचिरम निरोध समजायत जब उनकी इच्छा बोलनी की हुई तब वाक इंद्री उसकी अधिश्ठात्री देवता अग्नी और उनका विशय बोलना ये तीनों प्रकट हुई इसके बाद बहुत दिनों तक उस जल में हीवे रुके रहे नासिके निरभिदेताम दोधू यती नभस्वती तत्र वायूर गंध वहो घ्राणू नसे जिग्रिच्छत हुई स्वास के वेग से नासिका छिद्र प्रकट हो गए जब उन्हें सुहने की इच्छा हुई तब उनकी नाक घ्राणेंद्री आकर बैठ गई और उसके देवता गंध को भैलानी वाले वायू देव प्रकट हुई यदा आत्मनी निरालोक मात्मानम्ज दिद्रिच्छत हुई निर्भिन्ने है च्छिडी तस्य जोतिस चच्छुर अगुल ग्रह हुई पहले उनके सरीर में प्रकास नहीं था फिर जब उन्हें अपने को तथा दूसरी वस्तों को देखने की इच्छा हुई तब नेत्रों के च्छिद्र उनका अधिश्ठाता सूर्य और नेत्रियंद्री प्रकट हो गए इन्हीं से रूप का ग्रहन होने लगा बोध्य मानस्य रिस्वीरात्मन मनस्त अज्जी घिच्छतह कनलवच निरभिदेत्ताम दिशह स्रोत्रम गुडग्रह जब वेद रूप रिस्वी विराटपुरुस को इस्तुतियों के द्वारा जगाने लगे तब उन्हें सुनने की इच्छा हुई उसी समय कान उनकी अधिश्ठात्री देवता दिसाईं और स्रोते इंद्री प्रकट हुई इसी से सब्द सुनाई पड़ता है वस्तुनों मृतु काठिन्य न्यल अगु गुरुवोश्व सीतेताम जिग्रिच्छत तस्त्व अंग निर्भिन्नात स्याम रोम महीरुहाह तत्र चांतर बहिर्वातस्त्व चा लब्ध गुडो बृत्त हुई जब उन्होंने वस्तुनों की कोमलता, कठिन्ता, हलका पन, भारी पन, उश्रता और सीतलता आधि जाननी चाही तब उनके सरीर में चर्म प्रकट हुआ प्रिथवी में में से जैसे ब्रिच निकलाते हैं उसी समय उस चर्म में रोएं पैदा हुए और उसके भीतर बाहर रहने वाला वाय भी प्रकट हो गया अस्पर्स ग्रहन करने माली तवचा इंद्री भी साथ ही साथ सरीर में चारो लिपट गई और उससे उन्हें अस्पर्स का अन्भव होनी लगा हस्तव रुरू हस्तुत हस्तव रुरू हतुस्तस्य नाना कर्म चिकीर सया तयोस्तु बलम इंद्रस्च आदान मुभयास्रयम जब उन्हें अनेको प्रकार के कर्म करने की च्छा हुई तव उनकी हाथ हुगाए उन हाथों में ग्रहन करने की सक्ती हस्तेंद्री तथा उनकी अधिदिवता इंद्र प्रकट हुई और दोनों के आस्रे से होने माला ग्रहन रूप कर्म भी प्रकट हो गया गतिम जिगी सत पादो रुरू हाते अभिकामी काम पध्याम यग्या स्वयम हब्यम कर्म भी क्रेते निभी जब उन्हें अभीष्ट अस्थान पर जाने की इच्छा हुई तब उनके सरीर में पैरुगाये चलनों के साथ ही चलन इंद्री के अधिस्ठात्ता रूप में वहां स्वयम यग्य पुरुष भगवान विश्व इस्थित हो गए और उन्हें में चलना रूप कर्म प्रकट मनुस्थ इसी चलने इंद्री से चलकर यग्य सामागरी एकत्र करते हैं निरिभिद्धत सिस्नोवै प्रजानन्दा मृतार्थिन उपस्थ आसीत कामानाम प्रियम तदु भयास्रयम संतान, रति और स्वर्ग भोग की कामना होने पर बिराट पुरुष के सरीर में लिंग की उत्पत्य हुई उसमें उपस्थे इंद्री और प्रजापति देवता तथा उन दोनों के आस्रे रहने माले काम सुप का आविर्भाव हुआ उत्सि स्रिचोर धातु मलं निर्भिद्धत वै गुदं ततह पायुस्ततो मित्र उत्षर्ग उहयास्रयह जब उन्हें मल्त्याक के इच्छा हुई तब गुदा द्वार प्रकट हुआ तथ पस्चात उसमें पायु इंद्री और मित्र दियोता उत्पन हुए इन्ही दोनों के द्वारा मल्त्याक के ग्रिया संपन होती है आसे स्रिप्सोह पुरह पुरया नाभी द्वार द्वारम पानत तत्रा पान अर्स्ततो मृत्यु हुँ प्रिथक्तों मुभयास्रयम अपान मार द्वारा एक सरीर से दूसरे सरीर में जाने की इच्छा होने पर नाभी द्वार प्रकट हुआ उससे अपान और मृत्यु द्योता प्रकट हुए इन दोनों के आस्रे से ही प्राण और अपान का विच्छो यानि मृत्यु होती है आदित्सोरन पानाना मासन कुछ्यंत्र नाडय नद्य समुद्राश्च तयोस्तुस्टि ही पुष्टि अस्तदास्रे जब विराट पुरुसको अन जल ग्रहन करने की इच्छा हुए तब कोख आते और नाडियां उत्पन हुए साथ ही कुछ्च के देवता समुद्र नाडियों के देवता नदियां योन तुष्टि और पुष्टि ये दोनों उनके आस्रित विशय उत्पन हुए निदिध्यासो रात्म मायाम रिदयम निर्भिदत ततो मनस्ततस चंद्रह संकलपह काम एवच तब जब उन्होंने अपनी माया पर विचार करना चाहा तब हिर्दय की उत्पत्ति हुए उससे मन रूप इंद्री और मन से उसका देवत्ता चंद्रमा तथा विशय कामना और संकल प्रकट हुए त्वक्चर्म मांसरू धिर मेदोम मेदो मज्चा अस्थिधातव भोम्यप्ते जोमयाह सप्त प्राणो ब्योमाम बुवायुभी बिराट पुरुस के सरेर में प्रित्वी जल और तेज से साथ धातवें प्रकट हुए त्वक्चा चर्म मांस रुधिर मेदो मज्जा और अस्थिधी इसी प्रकार आकास जल और वायुष से प्राणों की उत्पत्ति हुए गुडात मकानी इंद्रियाणी भूतादी प्रभवा गुडाः मनह सर्व विकार आत्मा बुद्धिर विज्ञान रूपिडी सुरूत रादी सब इंद्रियां सब्द आदी विस्यों को ग्रहन करने वाली हैं वे विस्य अहंकार से उत्पन हुए हैं मन सब विकारों का उत्पत्ति अस्थान है और बुद्धि समस्थ पदार्थों का बोध कराने वाली है मैंने भगवान के इस इस्थूल रूप का वड़न तुम्हे सुनाया है यह बाहर की यूर से प्रित्वी, जल, तेज, वायु, आकास, अहंकार, महत्तत्व और प्रकृति इन आठ आवरणों से घिरा हुआ है अतहपरम सोजमतम, अभ्यक्तम निर्विसेशणम, अनादि मध्य निधनम नित्यम, वांग मनसहपरम इससे परिभगवान का अत्यन्त सोजम रूप है, वह अभ्यक्त, निर्विसेश, आदि मध्य और अंत्य से रहित एवं नित्य है, वाली मन की वहां तक पहुँच नहीं है आमुनी भगवद रूपे मयाते अनुवर्डिते उभे अपिन ग्रिहणंती माया स्रिष्टे विपस्चित है मैंने तुम्हें भगवान के स्थूल और सूजम व्यक्त और अभ्यक्त जिन दो रूपों का वड़न सुनाया है ये दोनों ही भगवान की माया के द्वारा रचित हैं, इसलिए विद्वान पुरुस इन दोनों को ही स्विकार नहीं करते सवाच्य वाच्य कतया भगवान ब्रह्म रूप ध्रिक नाम रूप क्रियाधत्ते सकर्मा कर्मकह मपरह वास्तों में भगवान निस्क्री हैं, अपनी सक्ति से ही वे सक्री बनते हैं, फिर तो वे ब्रह्मा का या विराट रूप धारन करके वाच्य और वाचक, सब्द और उनके अर्थ के रूप में प्रकट होते हैं और अनेको नाम रूप तथाक्रियाएं स्वीकार करते हैं प्रजापतीन मनून देवान रिसीन पित्रिगणान प्रिथक सिद्धिचारण गंधर गंधरवान विद्याध्रा सुर्गुहेकान किन्राप सरसो नागान जरपान किम्पुरुसोर गान मात्री रच्छ पिसाचांश्च प्रेत भूत बिनाय गान परिच्छित प्रजापती मनून देवता रिसी पितर सिद्ध चारण गंधर्व विद्याधर असुर यच्च किन्नर अफसराएं नाग सर्प किम्पुरुस उरूग उरग मात्रिकाएं राच्छस पिसाच प्रेत भूत बिनायक कूसमांड उनमाद वेताल यादुधान ग् पच्ची, म्रिग, पसु, ब्रिच, परवत, सरीश्रिप, इत्याद जितने भी संसार में नाम रोप हैं, सब भगवान के ही हैं। दुविधास्च, चतुरुविधा, ये अन्ने जलस्क थलन, भौकस, कुसला, कुसला, मिस्राह, कर्मनां, गतय अस्त्विमाह, संसार में चवर और अचर भेद से दो प्रकार के, तथा जरायुज, अंडज, स्वेदज, उद्विज, भेद से चार प्रकार के, जितने भी जल चर, धल चर, तथा आकास चारी प्राणी हैं, सब के सब, सुब असुब और मिस्रित कर्मों के तद नरूप फल हैं। सत्वम्रजस्तम इती तिस्त्रह सुरु निरिनार काह तत्राप्य कैकसो राजन भिद्धनते गते इस्त्रधा यदै कैकतरू अन्याभ्याम सोभाव उपहन्यते। सत्व की प्रधानता से देवता, रजो गुल की प्रधानता से मनुस्य, तमो गुल की प्रधानता से नार की योनियां मिलती हैं। इन गुलों में भी जब एक गुल दूसरे दो गुलों से अभिभूत हो जाता है, तब प्रत्यकति के तीन तीन भेद और हो जाते हैं। साई वेदम जगध्धाता भगवान धर्म रूपध्रिक उश्ळाती अस्थापयन विश्वम तेरे यंग नर सुरात्मभी वे भगवान जगत के धारन पोशन के लिए धर्म में विश्ळुरूप स्विगार करके देवता, मनुस्य और उपस्पच्ची आदिरूपों में अवतार लेते हैं तथा विश्चो का पालन पोशन करते हैं ततह कालागनी, रूद्रात्मा, यत स्रिष्टम, इद मात्मनह, सन्य अच्छती, कालेन, घनानी, कमिवानी लह प्रलै का समय आने पर वे ही भगवान अपने बनाये हुए इस विश्व को कालागनी स्वरूप, रूद्र का रूप ग्रहन करके अपने में वैसे ही लीन कर लेते हैं जैसे वायु मेघमाला को इत्थम भावेन कथितो भगवान भगवत्तमह नेत्थम भावेन ही परम द्रस्टुम अरहन्ति सूर्यह परिच्छित महात्माओं ने अचिंत्य स्वर्य भगवान का इसी प्रकार वर्णन किया है परंतु तत्व ज्याने पुर्षों को केवल इस स्रिष्टि पालन और प्रलै कर ले वाले रूप में ही उनका दर्शन नहीं करना चाहिए क्योंकि वे तो इससे परेभी हैं नास्य करमली जनमादव परस्यान विधीयते करत्रित्व प्रतिसेधार्थम मायया रोपितम ही तत्थ स्रिष्ट की रचना आदिकर्मों का निरूपन करके पूल परमात्मा से कर्मया करतापन का संबंध नहीं जोड़ा गया है वह तो माया से आरोपित होने के कारण करत्रित्व का निसेध करने के लिए ही है अयम्तू ब्रह्माडः कलप सबिकलप उदाहिर्त विधी साधारड़ो यत्र सरगा प्राकृत वैकृताह यह मैने ब्रह्माजी के महा कलप का अवांतर कलपों के साथ वर्ण किया है सब कलपों में स्रिष्ट क्रम एक साही है अंतर है तो किवर इतना ही है इतना ही कि महा कलप के प्रारण में प्रकृत से क्रम सह महत्तत्व आदि की उत्पत्य होती है और कल्पों की प्रारम में प्राकृत स्रिष्टी तोजियों कीतियों रहती ही है चराचर प्राणियों की वैकृत स्रिष्ट नवीन रूप से होती है परिमाणम्ज कालस्य कल्पल छण भिग्रहम यथा पुरस्ता दब्याख्यास से पाद्यम कल्प मतोस्रिणू परिच्छित काल का परिमाण कल्प और उसके अंतर गत मनवंतरों का वल्लन आगी चलकर करेंगे अब तुम पाद्य कल्प का वल्लन सावधान होकर सुनू सावनक उवाच सुत जी आपने हम लोगों से कहा था कि भगवान के परमभक्त विदुर जी ने अपने अती दुस्त्यज कुटुम्बियों को कोभी छोड कर प्रिथ्वी के विभिन तीर्थों में विजरन किया था कुट्र कौसार वेस्तस्य सम्वादू अध्यात्म संस्रित यद्वास भगवान स्तस्मे प्रिष्टस्तत्व मुआच यद्वास उस यात्रा में मैत्रे रिसके साथ अध्यात्म के संबंध में उनकी बातचीत कहां हुई तथा मैत्रे जी ने उनके प्रस्ण करने पर किस्तत्व का उबदेश किया बुरूही नस्तदिदम सौम्मे विदुरस्य विचेश्टितम बंधुत्याग निमित्तम्च तथे वागतवान पुनः सूत जी आपका सुभाव बड़ा सौम में है आप विदुर जी का वह चरित्र हमें सुनाईए उन्होंने अपने भाई बंधुों को क्यों छोड़ा और फिर उनके पास क्यों लोटाए सूत उआच राग्या परिच्चिता प्रिष्टो यदवे चन्म महामुनिही तद्यो अभिधास से सिडुत राग्यह प्रश्णानू सारत ह सूत जी ने कहा सौनक आदरिसियों राजा परिच्चित ने भी यही बात पूची थी उनके प्रसनों के उत्तर में स्री सुकदेव जी महाराज ने जो कुछ कहा था वही मैं आप लोगों से कहता हूं सावधान होकर सुनी इती स्रीमत भाग्यवते महापुराणे वया सिक्यामस्टा दस साहस्त्र्याम पारम हंस्याम सैहितायाम दुती असकंधे पुरूस संस्थानू अल्लनम नाम दसमो अध्यायह इती दुतीयह असकंध समाप्तह ओम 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 स्री राधा वल्लभव